Hello everyone, this is Alex Smith, welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द ambition के इस सेशन में। तो इस वीडियो में बात करेंगे हाल ही में जो है Himachal Pradesh Public Service Commission द्वारा जो है Range Forest Officer Recruitment 2021 का नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। रेंज फॉरेस्ट अधिकारी बनने का ये शानदार मौका है। इसमें आवेदन की अंतिम तिथि क्या है ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे और इसमें साथ ही में Exam pattern क्या रहेगा, साथ ही में Syllabus पर भी एक नज़र डालेंगे और नंबर ऑफ वैकेंसीज भी यहाँ पर देखेंगे। तो कंप्लीट एडवर्टाइजमेंट मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, तो आपको वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो चलिए आपको मैं कंप्लीट नोटिफिकेशन की तरफ लेके चलता हूँ। यदि आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो हैं आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो कि एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है twenty third of March two thousand twenty one को। Himachal Pradesh Public Service Commission के द्वारा एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है regarding the recruitment of the range forest officer class two gazetted on the contact basis in the department of the forest. तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की वैकेंसीज हैं और इसकी जो एप्लीकेशन की last date है 19th of April 2021 से पहले पहले जो है आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। तो अंतिम तिथि क्या है, 19th of April 2021 है। ये एप्लीकेशंस आपकी भरना स्टार्ट हो चुकी हैं, तो आप इसके लिए यदि eligible होते हो तो आप 19th of April 2021 से पहले अप्लाई कर सकते हो। आपको यहाँ पर eligibility criteria जो है वो भी यहाँ पर बताऊँगा। साथ ही मैं यहाँ पर अदर जो Exam pattern है और Syllabus को भी देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं तो कुछ एक चेकलिस्ट बताई गई है जो कि आपके candidate must possess the following documents before filling the online recruitment applications. तो यहाँ पर आपकी मैट्रिक मैट्रिकुलेशन टेंथ सर्टिफिकेट होना चाहिए, बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, साथ ही में आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। यदि आप ex serviceman of Himachal Pradesh category से हो तो must possess the discharge certificate भी आपके पास होना चाहिए। साथ ही में कुछ एक और क्राइटेरिया यहाँ पर बताए गए हैं जैसे कि आपकी अंडरटेकिंग्स। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स जो है आपके पास अवेलेबल होने चाहिए before filling the online recruitment applications. इन्हें आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और कंप्लीट पढ़ सकते हो। अ, साथ ही में डिस्क्वालिफिकेशन के लिए भी यहाँ पर आपको कुछ एक क्राइटेरिया बताया गया है। हम यहाँ पर बात करते हैं नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ की। टोटल नंबर ऑफ पोस्टेज की बात करें तो टोटल 45 पोस्टेज है। इनका जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन है कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी 45 है। जनरल में जो है 7 वैकेंसीज हैं। साथ ही में आपकी E V S of H P के लिए 4, साथ ही में बात करें S C of H P 8, S T of H P 4, O B C of H P 6 and general ex serviceman of H P 2। और अदर यहाँ पर क्राइटेरिया दिया गया है तो आप इन्हें पढ़ सकते हो। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की मैं बात करूँ तो यहाँ पर 47 जो है वो टोटल नंबर ऑफ पोस्टेज है। एज क्राइटेरिया जो आपका बताया गया है यहाँ पर वो बताया गया है age as on 1/1/2021 between 21 to thirty one. तो आपकी एज जो है वो तो इक्कीस साल, इक्कीस से इकतीस वर्ष के बीच में होनी चाहिए। The upper age limit for direct recruitment shall be forty two years to the candidates already in the service of the government, including those who have been appointed on ad hoc on the contract basis. तो ऑलरेडी जो गवर्नमेंट सर्विसेज में इन्वॉल्व है उन्हें जो है एज रिलैक्सेशन दिया गया है up to forty two years. Otherwise अगर आप फ्रेशर हो तो आपके लिए जो एज क्राइटेरिया है वो है twenty one to thirty one years. Pay band की बात करें तो टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड तक का है। नेक्स्ट हम एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो आप इसके लिए eligible कब माने जाएंगे? Candidate must possess bachelor degree, आपके पास जो है बैचलर डिग्री होनी चाहिए और इक्वलेंट इन साइंस और engineering from any recognise university with at least one of the following subjects. तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। सब्जेक्ट्स आपके यहाँ पर बताए गए हैं, इनमें से कोई भी सब्जेक्ट में अगर आपने बैचलर्स डिग्री की हुई है तो आप जो है इसके लिए eligible हो। आपने यदि एग्रीकल्चर पढ़ा है, बॉटनी, केमिस्ट्री, कंप्यूटर एप्लीकेशन और साइंस, इंजीनियरिंग आपने की है, agriculture, chemical, civil, computer, electrical और द इलेक्ट्रॉनिक और मैकेनिकल में, तो आपके इस, इसके लिए eligible हो। साथ ही में आपको बताया गया है environmental science, forestry, forestry, forestry की बात यहाँ पर करूँ तो जो फॉरेस्ट्री में ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो है एग्ज़ाम क्राइटेरिया भी यहाँ पर अलग से बताया गया है, उन्हें मैं आगे डिस्कस करूँगा। साथ ही में सब्जेक्ट जो बताया गया है geology, horticulture, mathematics, physics, statistics, veterinary science and zoology. तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स बताए गए हैं जो कि आपके बैचलर्स डिग्री में होने चाहिए। यदि आपने इनमें से कोई भी सब्जेक्ट्स पढ़े हैं बैचलर डिग्री इन साइंस और इंजीनियरिंग तो आप इसके लिए eligible हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और साथ ही में यहाँ पर बताया गया है आपका डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशंस, तो डिज़ायरेबल के लिए knowledge of custom, manner and dialect of Himachal Pradesh, suitability for the appointment of the peculiar conditions prevailing in Himachal Pradesh. साथ ही में आपका फिजिकल स्टैंडर्ड है, क्योंकि एग्ज़ाम का पैटर्न जो रहेगा आपका, यहाँ पर आपका ग्राउंड भी होगा, फिजिकल टेस्ट भी होगा। तो आफ्टर द प्री मेंस उसके बाद जो है आपका फिजिकल टेस्ट होगा, तो उसके लिए जो क्राइटेरिया बताया गया है मेल कैंडिडेट्स के लिए जो हाइट बताई गई 163, और यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रीनशॉट इसका आप ले सकते हो। मेल और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए बोथ के लिए हाइट और चेस्ट जो है ये सेंटीमीटर्स में यहाँ पर बताई गई है। साथ ही में बात करें तो अरुणाचल और अरुणाचल, लाहौल स्पीति और मेघालय के कैंडिडेट्स के लिए जो है अलग से क्राइटेरिया बताया गया है। मेल कैंडिडेट के लिए 152 सेंटीमीटर एंड फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है वो 145 सेंटीमीटर बताया गया है। साथ ही में आपके पास जो है हेल्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये आपका फिजिकल जो आपका टेस्ट होगा उसमें काम आएगा, उसमें आपके लिए जो है वो इंपॉर्टेंट होगा। Subject and standard of the screening test. अब बात करते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट की। तो स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जो है यहाँ पर दो क्राइटेरिया बताए गए हैं। नंबर वन है आपका फॉर नॉन फॉरेस्ट्री ग्रेजुएट, यानी जिन्होंने जो है फॉरेस्ट्री में ग्रेजुएट नहीं है जो, और साथ ही में बताया गया है फॉर फॉरेस्ट्री ग्रेजुएट्स, तो उनके लिए जो है अलग स्टैंडर्ड यहाँ पर बताया गया है। Eligible candidate will be shortlist to be called for written examination by the subjecting them to the screening test. तो पहले आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा टू आवर्स का। In the objective type screening test there will be the hundred multiple choice questions of one mark each on the following syllabus. तो नॉन फॉरेस्ट्री ग्रेजुएट्स के लिए जो Syllabus यहाँ पर बताया गया है, नंबर वन है आपका history, geography and socio economic development of Himachal Pradesh, जो कि थर्टी मार्क्स का पूछा जाएगा। साथ ही में थर्टी मार्क्स का जो है आपका knowledge of current events of national international importance and such matters of everyday observation. और साथ ही में आपका फोर्टी मार्क्स का जो है modern history from 1857 onward of India, Indian culture, Indian polity, Indian economy, geography of India, disaster management, environment and gender issues and teaching of the Mahatma Gandhi. तो ये नॉन फॉरेस्ट्री ग्रेजुएट्स के लिए हैं। और साथ ही मैं बात करूँ यहाँ पर फॉरेस्ट्री ग्रेजुएट्स का, यानी जिन्होंने फॉरेस्ट्री में ग्रेजुएशन की हुई है, तो उनके लिए जो अलग से यहाँ पर क्राइटेरिया बताया गया है एग्जाम का, उनके लिए जो Syllabus दिया गया है फॉरेस्ट्री सब्जेक्ट के जो हैं वो 80 मार्क्स यहाँ पर पूछे जाएंगे और 10 मार्क्स जो आपके general knowledge of Himachal Pradesh के होंगे और general knowledge of national international affairs के 10 मार्क्स का यहाँ पर पूछा जाएगा। तो ये दो अलग अलग क्राइटेरिया बताए गए हैं। साथ ही में बात करें the mark obtained in the above screening test by the candidate who are declared qualified for the admission to the written examination will not be counted for the determining final order और मेरिट लिस्ट। यानी ये क्वालिफाइंग ही होगा, इसमें जो आपके मार्क्स हैं ये फाइनल मेरिट में जो है वो इंक्लूड नहीं किए जाएंगे। और जो एग्जाम रिटन मेंस का जो आपका एग्ज़ाम होगा, मेन रिटन एग्जामिनेशन के लिए जो है twenty times of the total number of vacancies candidate बुलाए जाएंगे। और साथ ही में बात करें मेंस रिटन एग्जामिनेशन के बाद जो फिजिकल टेस्ट होगा उसमें जो है आपके फाइव टाइम्स कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। There will be negative marking for incorrect for all question, तो इनकोरेक्ट आंसर्स के लिए जो है आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी, पॉइंट वन बाई फोर जो है आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी। और साथ ही में रिटन एग्जामिनेशन की बात करें, ये आपका स्क्रीनिंग टेस्ट का क्राइटेरिया था। यदि आप स्क्रीनिंग स्क्रीनिंग टेस्ट जो जो है वो क्वालिफाई करते हो, जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर है, जिसके मार्क्स जो है आपके फाइनल मेरिट में इंक्लूड नहीं किए जाएंगे। तो रिटन एग्जामिनेशन आपका होगा। Main written examination shall include two compulsory and two optional paper. यहाँ पर दो कंपल्सरी पेपर होंगे और दो ऑप्शनल पेपर होंगे। A candidate shall specify In her application. तो ये आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, जब आप आपकी ऑनलाइन जो रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन फिल करोगे तो आपको स्पेसिफाई वहाँ पर सब्जेक्ट करने पड़ेंगे पहले ही, आपको कौन-कौन से जो है वो ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ करने हैं। टू कंपल्सरी पेपर्स है वो आपके होंगे ही होंगे। A candidate shall answer the optional paper in English और Hindi only which at her option और चॉइस। तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करते समय ही सभी डिटेल्स भरनी होंगी, आपके ऑप्शनल पेपर्स कौन-कौन से होंगे और ये आप किस लैंग्वेज में जो है वो देना चाहोगे। No candidate shall be considered to have qualified the written examination unless he obtained at least 40% mark in each compulsory papers and 45 mark percent marks in aggregate. तो यदि आपके 40% मार्क्स जो हैं वो जो आपके दो कंपल्सरी पेपर हैं इनमें अगर आपके 40% मार्क्स नहीं आते हैं तो आपको जो है वो क्वालिफाइड नहीं माना जाएगा। Provided that in case there is a tie between among us candidates, तो ये आपका आगे का क्राइटेरिया है। यदि टाई होता है तो उसमें जो है इंटरव्यू के मार्क्स के हिसाब से, पर्सनैलिटी टेस्ट के हिसाब से कैंडिडेट को जो है वो रेफरेंसेस दिए जाएंगे। The names of the candidate who are called for interview personality test shall be arranged in order of merit on the basis of aggregate marks obtained in the written examination. तो आपके जो मार्क्स काउंट होंगे, स्क्रीनिंग टेस्ट के जो है मार्क्स काउंट नहीं किए जाएंगे, वो क्वालिफाइंग इन नेचर है। रिटन आपका जो एग्ज़ाम होगा, मेन एग्ज़ाम होगा, जिसमें आपके दो कंपलसरी के पेपर्स होंगे और साथ ही में ऑप्शनल के पेपर्स होंगे, तो वो जो है मार्क्स आपके काउंट किए जाएंगे फॉर द मेरिट। और साथ ही में बात करें, ranking will be decided on the basis of marks obtained in the compulsory and optional papers including marks of the English paper, though it would be necessary to obtain 40 marks in the each optional paper to qualify. तो आपको सभी पेपर्स में जो है 40% मार्क्स जो है वो लेने ही पड़ेंगे, तभी आपको क्वालिफाई माना जाएगा, उसके बाद ही आपका नंबर जो है वो मेरिट लिस्ट में आएगा। इसके अलावा बात करें तो Syllabus जो है मेंस एग्जामिनेशन के लिए बताया गया है। Syllabus for the written examination shall consist of 2 compulsory and 2 optional papers. तो चार आपके मेन रिटन एग्जामिनेशन होंगे जिनका Syllabus यहाँ पर दिया गया है। फॉर द कंपल्सरी, कंपल्सरी के लिए जनरल नॉलेज का आपका 100 मार्क्स का ये पेपर होगा। Uh, general knowledge including knowledge of current events and such of such matter of everyday observation and experience in the scientific aspects. तो आपके यहाँ पर जनरल नॉलेज जो कि आपका मेनली करंट इश्यूज पर बेस्ड होगा। The paper will also include questions on the Indian polity including the political system and the constitution of India, history of India and geography of nature and uh, which the candidate sub should be able to answer without special study. तो इस तरह के आपके क्वेश्चंस आएंगे। पेपर 1 जो आपके आपका कंपल्सरी में होगा जनरल नॉलेज का 100 मार्क्स का, जनरल इंग्लिश का आपका पेपर 2 होगा, ये आपका कंपल्सरी होगा, इसमें भी आपको फोर्टी फोर्टी परसेंट जो मार्क्स हैं वो स्कोर करने होंगे तभी आपको क्वालिफाई माना जाएगा। ये आपका question paper will be design to test the candidates understanding of his power to write English correctly and, uh, Idiomatically. It would also include question to test the candidate knowledge of grammar, idioms. तो मेनली आपका इंग्लिश का टेस्ट होगा हंड्रेड मार्क्स का, ये भी कंपलसरी इन नेचर होगा। और साथ ही में बात करते हैं तो एग्ज़ाम आपका होगा ऑप्शनल सब्जेक्ट का। The standard of examination for this compulsory paper of general English will be plus two level. तो कंपलसरी पेपर जो आपका इंग्लिश का होगा वो प्लस टू लेवल का होगा। ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात करें पेपर थर्ड के लिए, ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आपके यहाँ पर बताए गए हैं, इन सब्जेक्ट्स को आप यहाँ पर देख सकते हो। Agriculture, botany, chemistry, computer science, agriculture engineering, chemical engineering, तो इन सभी को आप यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर साथ ही में बात की जाए बात की गई है आपकी candidate are required to offer two of the above subjects. तो इनमें से दो सब्जेक्ट जो है वो ऑफर की जाएंगी कैंडिडेट को। और यहाँ पर जो दो एग्ज़ाम होंगे आपके ऑप्शनल के, तो 200 मार्क्स का जो है वो एक सब्जेक्ट होगा। यहाँ पर कुछ एक इंपॉर्टेंट नोट दिए गए हैं। The standard of examination in this optional subject will be that of the bachelor's degree. तो बैचलर्स डिग्री के हिसाब से इसका स्टैंडर्ड रहेगा। No candidate shall be allowed to take more than one subject from the following. तो यहाँ पर आपके जो सब्जेक्ट भी बताए गए हैं इनमें से जो है आप एक ही सब्जेक्ट ले सकते हो, जैसे कि आपका एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग और वेटरनरी साइंस। तो इनमें से एक ही ऑप्शनल आप चूज़ कर सकते हो। केमिस्ट्री और केमिकल इंजीनियरिंग है तो केमिकल इंजीनियरिंग या केमिस्ट्री में से एक चूज़ कर सकते हो। तो मेनली आपको दो ऑप्शनल चूज़ करने हैं, दो सब्जेक्ट चूज़ करने हैं। क्राइटेरिया आपको बताया गया है कि इनमें से जो है आप एक एक सब्जेक्ट ही चूज़ कर सकते हो। मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो मैथमेटिक्स चूज़ कर सकते हो या फिर आप स्टैटिस्टिक्स चूज़ कर सकते हो। और साथ ही में यहाँ पर आपका एट द एंड जो पर्सनैलिटी टेस्ट और इंटरव्यू होगा वो आपका total number of the candidates who shall qualify the physical test. तो आपका ये पर्सनैलिटी टेस्ट जो होगा ये टोटल जो है वो हंड्रेड मार्क्स का होगा। और साथ ही में यहाँ पर बताया गया है आपका एडवर्टाइजमेंट में कि अप्लाई अप्लाई कैसे कर सकते हो, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। वहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए जो है वो कंप्लीट प्रोसेसर प्रोसीजर जो है वो आपके सामने होगा। जिन बातों का आपको ध्यान में रखना है वो आपकी इस नोटिफिकेशन में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। फ़ीस की बात करें तो आपकी जनरल कैटेगरी और ईवीएस के लिए जो है वो 400 फ़ीस है। आ, बाकी आपका category SC of HP, ST, OBC, BPL के लिए जो है वो 100 फ़ीस रखी गई है। और जैसा कि आप सभी जानते हो कि फ़ीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो है वो फ़ी एग्जाम्प्ट कर दी जाती है, तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है इसमें। और साथ ही में ex serviceman of HP के लिए भी कोई भी फ़ीस नहीं है। और साथ ही में मोड ऑफ पेमेंट यहाँ पर बताया गया, तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आप इसकी ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन को फिल करोगे तो आपको वहाँ पर कंप्लीट प्रोसेसर जो है प्रोसीजर जो है वो पता चल जाएगा। तो इसके अलावा इस नोटिफिकेशन में और भी कुछ एक डिटेल्स है, इन्हें आप डिटेल में पढ़ना चाहो तो आप पढ़ सकते हो, क्योंकि यहाँ पर जो है एज क्लैरिफिकेशन और साथ ही में क्राइटेरिया जो है वो काफ़ी डिटेल में बताया गया है। जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैं आपको बता चुका हूँ।
तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो और इस ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन को फिल कर सकते हो यदि आप इसके लिए eligible हो। तो इस नोटिफिकेशन में यही था। I hope आपके लिए जानकारी बेनिफिशियल होगी। यदि आप इसके लिए eligible हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अच्छा मौका है। Range forest officer जो कि एक अच्छी जॉब है, second class job, gazetted job है, on the contract basis in the department of the forest. तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.